नमस्कार वित्रो कैसे हैं आप सब लोग आशा करता हूँ आप सबी स्वस्थ और सानन्द होंगे देखिए आज का जो स्टॉक है इस स्टॉक की खासियत यह है कि काफी अंडर वैलियूड है और इसका जो रिजल्ट आया है वो इतना शानदार है आप वेट करिए और वीडियो के साथ बने रहिए आपके इस स्टॉक के रिजल्ट में एक बंबिस्फोर्ट हुआ है बंबिस्फोर्ट तो अभी मैं आपको सबसे पहले इसके कुछ फर्णामेंटर्स दिखाता हूँ पर नहीं मिल रहा है आपको प्राइस टू बुक वैल्यू यहाँ पर 1.20 कल्कुलेट होके आ रहा है स्टॉक पी देखिए 11.2 है जबकि इंडस्ट्री पी 37.3 है इंडस्ट्री पी को अवरेज पी को भी टच करें अवरेज इंडस्ट्री पी को तो इसमें अभी कम से कम 3.5 टाइम्स की बढ़ोतरी हो सकती है यानि कि यहां से 3.5 पर सेंट का जम अपने ओरिजिनल वैल्यू से इसमें हो सकता है डेट इस पर 506 करोड रुपे का है फ्री कैश फ्लो माइनस 28.4 करोड है आरो सी देखिए 9.30 पर सेंट और आरो इए 5.07 पर सेंट प्लेजिंग बहुत कम है 0.30 पर सेंट है और डेट टू एविट 3.07 है अल्मोस लिमिट में है यानि कि डेट को सर्विस करने की इसकी कैपैबिलिटी थ्री के आसपास हो तो उसको हम बढ़िया मानते है थ्री से ज़्यादा हो तो हम खराब मानते हैं देखिए इस टॉक का नाम आपको मैं बता दूँ इस टॉक का नाम है केमिकल कंपाउंड है आप जानते हैं काफी सारे चीजों में यूज होता है कैस्टर डेरिवेटिव और फैटी असेट्स आप जानते हैं साबुन होगरा में यूज होता है साबुन बनाने के लिए जो में में जो केमिकल है वो फैटी असीड होता है It is flagship company of TBG Group, TGV Group जो है कई सारे spares में काम करती है, इसमें health care product है, aqua culture है, real estate है, pharmaceuticals, industrial chemicals and hospitality, यह basically chemicals में काम करती है और chemical segment में देखिए, TGV सराक का जो chemical segment है, 87% revenue इसका यहां से आता है, जो basic chemicals हैं, जो कि industries में बड़ी भारी मातरा में use होती है, तो इन basic chemicals को बनाने का काम इसका है, जिस में की 37% का revenue अचीव करती है, oil and fat segment से 13% of revenue, industrial uses, देखिए, industrial use क्या-क्या है इन products का, textile, pulp and paper, alumina, soaps, detergents, petroleum, fertilizers, pharmaceutical, agrochemical, water treatment, इन सबों में इसके products का use होता है, देखिए, इस company में traction क्यो है, मैं जारा बताना चाहूंगा आपको, COVID की वज़े से, करीब-करीब हर एक country में एक बहुत बड़ा relief package दिया गया है, जिसकी वज़े से industries में काफी growth है, particularly इंडिया में देखेंगे आप, water treatment एक बहुत जरूरी चीज है, जिसके लिए chlorine का इस्तेमाल होता है, तो water treatment के लिए जितना भी chlorine का use होगा जादा, उतना जाद इसके TGV SRAC के product से माल में आएंगे, फिर agrochemical है, आपको पता है agrochemicals, fertilizers, इन दोनों में ही सरकार काफी उदारता पूरवक इसमें पैसा दे रही है, इन sectors में, alumina आप जानते हैं कि जो जितना भी पैसा है, तो alumina से aluminium का extraction जो होता है, उसके extraction में भी इसके products का use होता है, जैसा सारे clients पे dependent है, यानि कि खराब मौसम हो, business खराब भी चल रहा हो, तो कोई अचानक से कोई एक भाग भी जाए, तो इसके revenues पर कोई major फर्क नहीं पढ़ने वाला है, क्योंकि clientele बहुत diverse है, ये 250 के आसपास पास पिछले 12 quarters में लगातार, 250 क्रोर से लेकर और थोड़ा उपर ज पास जोरदार jump दिखाई दे रहा है, operating profit margin देखिए 14% से बढ़कर सीधा 22% हो गया है, drastic change हुआ है, drastic change, अभी तक का जितना भी operating profit margin था, इसमें highest 17% सेप्टेंबर 2019 का था, अभी सीधा ये 22% चला गया है, जो show करता है, इसके products का market में इस समय कितना ज्यादा demand है, net profit देखिए 10 क क्रोड से बढ़कर सीधा 41 करोड हो गया है, यहां 300% से उपर का jump है, closest जो data है, वो 24 क्रोड है, जो मार्च 2019 में बनाता, इसका जो nearest data है, 27 क्रोड का September 2019 में बनाता, और उसके बाद देखिए कितना drastic change आया है, 300% के आसपास EPS में भी jump है, quarter on quarter basis पर भी मैं आपको result बता देता हू 305 क्रोड से sales बढ़कर 436 क्रोड हो गया है, करीब करीब 40% का mind blowing jump यहां पर आपको sales में देखने को मिल रहा है quarter on quarter basis पर, operating profit margin देखिए, 16% से jump करके drastically 22% पर पहुँच गया है, net profit 15 क्रोड से बढ़कर 41 क्रोड हो गया है, 170% के आसपास का jump net profit में है, और EPS में भी करीब करीब इत 20% के आसपास का jump दिखाई देता है, तो year on year basis पर भी देखें तो भी और quarter on quarter basis पर देखें तो भी इसमें एक जोरदार jump है, देखें इसका एक life chart है, 2018 में इसने करीब करीब 85 rupees का peak touch किया था, अभी जो इसने result post किया है, बड़ा ही शानदार है, उसके मद्दे नजर मुझे 20% का जोरदार jump दिखाई देता है, तो इस stock पर definitely नजर बना कर रखिए आप, और मुझे लगता है कि इस stock में शायद इससे कहीं ज्यादा ये उपर जायेगा, हो सकता है कि कहीं आपको शायद ये 95 ये 100 भी touch करता हुआ दिखाई दे, तो मुझे आश्चरे नहीं होगा, अग में कितनी जबरदस्त तेजी आई है जरा आप देखिए, देखिए लुहारु का media and infra, 3.41 पैसे पर 341 पर मैंने आपको recommend किया था, कौन सा date है वो भी देख लीजे, वीडियो नमबर 335 में और 25th January को मैंने आपको recommend किया था, लुहारु का media को, आज ये इसका price 5.47 पर है जाकर 20 दिनों में आपको मिल चुका है, तो इस stock में एक अलड़ी बड़ी भारी तेजी आ चुकी है, देखिए जरा इसकी commentary भी देख लीजे, इस penny stock में skyrocket, मतलब ये rocket की तरह उड़ेगा, ये मेरा commentary था, मैंने goku lagro को कम से कमाट 10 बार आप लोगों को different times पर आगा किया है, और शा 108% के आसपास gain मिल चुका है, Terra Scope Ventures को मैंने लगबग 1.92 पर बताया था, और ये तकरीबन 5.5 के आसपास थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है, ये चला गया, इसने peak बनाया, और यहाँ पर भी within 3-4 months आपको जोरदार करिब करिब 120% के आसपास की तेजी देखने को मिली, तो फा वीडियो नमबर 311 में मैंने इन दोनों स्टॉक के बारे में बताया था, Goku Lagro और Terra Scope Ventures, इन दोनों स्टॉक में आपको 600% और 120%, 600% तो एक साल में जाकर मिला है आपको, और Terra Scope Ventures में सिर्फ 3-4 महीने में ही आपको 120% का gain मिला है, इस वीडियो को जरूर जाकर देखिएगा, A Master DM Health Care आपको बताया था, 183 के price पर, जवर्दस तेजी थी, एक दिन में आपको 5% का gain इसमें मिल गया है, कल ही मैंने आपको बताया था, Relaxo Footwear के बारे में 5% की जोरदार तेजी थी, मैं आपको पिछले 4 वीडियो अपने दिखाऊंगा, पिछले Friday, Saturday, Sunday को पिछले हप्ते मैंन इस पिछले वीक में आ चुका है, मद्य भारत Agro Product Limited, MBAPL, ये वीडियो नंबर 347 में मैंने बताया था, इसमें कर 20-20% के दो अपर सर्केट लगे, 40% का gain मिला, उगर शुगर भी मैंने वीडियो नंबर 347 में ही बताया था, इसमें भी 20-20% के दो अपर सर्केट लगे, यहां नंबर 349 में बताया था, इसमें एक ही दिन 20% का जोरदार सर्केट लगा था, इसके जस्ट पहले याद करिए, मास फाइनांस, करिब करिब 35-40% का gain मास फाइनांस में मिला था, 470 से उठकर ये लगभग 710 या 15 रूपे के पीक को इसने टच किया था, करिब करिब यहां पर 40% के आसपास या इवन ज्यादा, इसमें भी gain आ चुका है, देखे हमारा एक private WhatsApp ग्रूप है, और इस WhatsApp ग्रूप में हम कई सारी facilities देते हैं, पैटरन मेंबर्स के लिए है, बड़े ही nominal fees पर मिसका membership देते हैं, उसे 24-7 मुझसे contact में रह सकते हैं, week में एक बार आप मुझसे direct ब membership आप चाहते हैं, तो WhatsApp ग्रूप का नंबर स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है, इस नंबर पर आप अपना name, mobile नंबर और email ID भेज दीजे, आपको सारे जानकारी email ID पर सारे details भेज दिये जाएंगे, तो ये था हमारा आज का वीडियो, वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक आप लोगों से इसी तरह के एक जबर दस वीडियो में कल फिर से तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्त रहिए, और खुश रहिए, बहुत बहुत धन्यवाद, जाये श्री राम